नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर puru dhawan और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वो है hot tub therapy के बारे में। अक्सर हम नेट पे जब भी सर्च करते हैं kidney फेलियर तो बहुत सारे आपको चाइनीज़ हॉस्पिटल या फिर आपको इंडियन हॉस्पिटल ऐसे दिख जाते हैं जो hot tub therapy को प्रमोट कर रहे होते हैं कि पानी में बैठने से kidney ठीक हो जाती है। तो उसी को आज हम गहराई से समझने की कोशिश करेंगे कि इसके फ़ायदे हैं, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, करना चाहिए नहीं करना चाहिए और साइंटिफिकली बॉडी में क्या होता है। तो आपको समझने की ज़रूरत है कि हमारी बॉडी में जो वेस्ट मटेरियल है वो कई तरीके से बाहर निकलता है, यूरिन के रास्ते, स्टूल के रास्ते और पसीने के रास्ते। तो जब हमारी kidney ख़राब होनी शुरू होती है तो हम क्या देखते हैं कि kidney फिल्टर आउट नहीं कर पा रही वेस्ट मटेरियल को, बॉडी में वेस्ट मटेरियल इकट्ठा हो रहा है। अब ये जो वेस्ट मटेरियल इकट्ठा हो रहा है उसे स्टूल से निकालने का रास्ता अच्छा नहीं होता, स्टूल के रास्ते वो नहीं निकल पाता, बट हमारे पास एक और रास्ता रह जाता है, वो है पसीने के थ्रू। जो पसीने होते हैं उसमें अगर भी आपने टेस्ट किया होगा तो उसका टेस्ट जो होता है वो होता है नमकीन, यानी पसीने में हमारे पास दो चीज़ें हमें पता है कि निकलती है, पहला है पानी, दूसरा है नमक। बॉडी में जो भी एक्स्ट्रा नमक है वो पसीने के थ्रू निकल जाता है। अब सवाल ये उठता है कि जो हम पसीना देख रहे हैं उसमें से पानी और नमक है क्या? उसमें पानी नमक के साथ एक और चीज़ बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है, वो है यूरिया, और यूरिया की वजह से ही हमारे पसीने में स्मेल भी होती है। अब ये जो यूरिया निकल रहा है बॉडी से बाहर, तो ये हमें हेल्प करता है अपनी बॉडी के अंदर यूरिया को कम करने में, अगर आप kidney फेलियर के पेशेंट हैं तो, क्योंकि kidney फेलियर पेशेंट में creatinine के साथ साथ यूरिया भी बढ़ रहा होता है। तो अगर हम किसी पेशेंट को गर्म पानी के टब में बिठाते हैं तो उसकी बॉडी में क्या होगा, स्वेटिंग होगी। अब आपको पानी में बैठ के वो स्वेटिंग नज़र नहीं आएगी, बट वो स्वेटिंग हो रही होगी, आपके पोर्स ओपन हो जाते हैं और उसमें से जो यूरिया है, पानी है, एक्स्ट्रा फ्लूइड जो है और जो नमक है वो निकलना शुरू होता है। तो होता ही है कि पेशेंट को सिम्टोमेटिक आराम मिल जाता है। पेशेंट कहता है कि मेरी जो भूख नहीं लग रही थी, मेरी भूख लगने लग गई, रिपोर्ट में यूरिया भी डाउन हो जाता है, मगर creatinine डाउन नहीं होता। मैं फिर कह रहा हूँ, creatinine डाउन नहीं होता, kidney ठीक नहीं होती, क्योंकि आप जिस पानी में बैठे हो पानी आपकी बॉडी में अंदर एंटर नहीं कर रहा, आपकी kidney तक नहीं जा रहा। अब जब वो kidney तक कुछ गया ही नहीं तो kidney को ऐसा क्या मिला कि वो अपने फंक्शन को सुधार ले। गर्म पानी में बैठने से हमें यूरिया के सिम्टम्स में आराम मिलता है, बट kidney फेलियर में आराम नहीं मिलता। creatinine की वैल्यूज़ बढ़ती चली जाती हैं। अब creatinine की वैल्यू क्यों बढ़ रही है? क्योंकि kidney जो ख़राब कॉन्टीन्यूसली होती चली जा रही है। क्योंकि kidney जो ख़राब होती है वो एक सेल्फ प्रोग्रेसिव डिसऑर्डर है, अपने आप बढ़ने वाली बीमारी है। इसके पीछे कोई ना कोई कारण होता है। कारण अक्सर बीपी, शुगर ज़्यादा देखने को मिलता है कि बीपी से kidney ख़राब हो गई, सिकुड़ गई, शुगर से ख़राब हो गई, तो हमें ये चीज़ देखने को मिल रही होती है। अब आपने क्या किया, पानी में बैठ गए बट बीपी और शुगर को मैनेज नहीं किया, बीपी आपका अभी भी हाई है, शुगर आपका अभी भी हाई है, तो उसका इम्पैक्ट क्या देखोगे कि kidney कॉन्टीन्यूसली ख़राब डैमेज लेती रहती है और जैसे जैसे डैमेज बढ़ता चला जाता है creatinine की वैल्यूज़ बढ़ती चली जाती हैं।
यूरिया के जो लेवल्स हैं वो थोड़े से डाउन ज़रूर होते हैं, बट वो बिल्कुल नॉर्मलाइज नहीं हो पाते। तो सिम्टम में हमें आराम ज़रूर मिलता है, बट हमारी kidney ठीक नहीं हो पाती। अब सवाल ये उठता है कि क्या हमें hot tub therapy करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए? तो hot tub therapy के अगर फ़ायदे और नुकसान को अगर आप अपने माइंड में रखोगे तो आप इसे कर सकते हो। अगर आपकी बॉडी में यूरिया के सिम्टम ज़्यादा है, यानी भूख नहीं लग रही है, वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा आ रही है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो टेम्परेरी आराम लेने के लिए। बट अगर आप इसे सोचते हो कि ये परमानेंट आराम है, ये बिल्कुल भी नहीं है। Hot tub therapy आपको डेली बेसिस पे लेनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि बॉडी में यूरिया कॉन्टीन्यूसली बन रहा है। क्योंकि यूरिया बनता है हमारे लीवर में। जब भी हम कुछ खाना खाते हैं वो लीवर के पास जाता है, ब्रेक डाउन होता है और उस प्रोसेस के अंदर यूरिया बनता है। अब यूरिया क्योंकि रोज़ बन रहा है तो उसे रोज़ निकालना भी पड़ेगा, क्योंकि kidney भी यही काम करती थी, तो हमें रोज़ टब में बैठना पड़ता है। तो सिम्टोमेटिक हमें आराम देखने को मिलेगा, बट हम इसे लॉन्ग टर्म में करते हैं तो हमें नुकसान होना शुरू हो जाता है। क्योंकि अगर पेशेंट डायबिटिक है, पानी के टब में बैठ रहा है, तो जख्म, स्किन सॉफ्ट हो जाती है, जख्म बनने के चांसेस होते हैं कि वहाँ पे जख्म बन जाएगा, पेशेंट की कंडीशन खराब होनी शुरू होती है। गर्मी का मौसम है, मई जून का मौसम है, पेशेंट बैठ गया गर्म पानी में, नीचे गर्म ऊपर गर्मी, तो हम एक और चीज़ देखते हैं कि पेशेंट का जो हीट स्ट्रोक के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो वो दूसरी। तीसरी है डिहाइड्रेशन। पानी आपका लिमिट कर दिया गया, पानी आपका यूरिन के रास्ते भी अभी जा रहा है, पानी आपका पसीने के रास्ते भी निकलने लगा, तो हम बॉडी में डिहाइड्रेशन के सिम्टम्स भी देखने शुरू करते हैं कि पेशेंट की बॉडी बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेटेड होनी शुरू हो जाती है। Hot tub therapy के जितने फ़ायदे हैं उतने नुकसान भी हैं, और जो फ़ायदे हैं वो भी टेम्परेरी हैं। इसी वजह से किसी भी किडनी फेलियर पेशेंट को मैं hot tub therapy लेने के लिए एडवाइस नहीं करता। अगर किसी पेशेंट ने hot tub therapy का माइंड में आ भी रहा हो कि मुझे hot tub therapy लेनी है, तो उससे अच्छा होता है कि वो sauna bath ले ले, क्योंकि sauna bath में क्या होता है, हम पानी में नहीं बैठे होते, हम स्टीम के अंदर होते हैं, और बॉडी पे स्टीम लेने से आपकी स्वेटिंग होती है। और क्योंकि इसमें हम बिल्कुल पानी के कॉन्टैक्ट में बहुत ज़्यादा नहीं है, तो इसके रिजल्ट्स सेम आपको देखने को मिल जाएंगे कि hot tub therapy की तरह, बट जो नुकसान है hot tub therapy के वो थोड़े से इसमें कम हो जाते हैं। तो आप sauna bath ले सकते हो, डेली बेसिस पे ले सकते हो, और अपनी बॉडी के अनुसार लो, ज़बरदस्ती करके उसे मत लो कि आपने लेना ही लेना है। ठंड के मौसम में sauna bath लेना अच्छा है, hot tub therapy भी फ़ायदेमंद है, बट गर्मी के मौसम में अगर आप hot tub therapy या sauna bath ले रहे हो तो उससे और कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो सकती हैं। समझने की ज़रूरत है कि अगर kidney ख़राब हो रही है तो kidney ख़राब होने के पीछे जो कारण है, बीपी, शुगर, अगर आपने उन्हें अनकंट्रोल छोड़ा हुआ है और आप सोच रहे हो कि इस थेरेपी से मैं ठीक हो जाऊंगा, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलतियों में से एक है। आपको शुरुआत करनी चाहिए कि kidney मेरी क्यों ख़राब हुई, किस वजह से ख़राब हुई। अगर आपको पता है कि आपकी kidney जो है बीपी से ख़राब हुई है, शुगर से ख़राब हुई है, तो शुरुआत वहीं से करो। बीपी को कंट्रोल में लेकर आओ, शुगर को कंट्रोल में लेकर आओ, क्योंकि बीपी शुगर एक बार कंट्रोल में आ गए तो kidney को और नया नुकसान नहीं होगा। जो हो चुका है हो चुका है, बट नया नुकसान ना होने की वजह से creatinine लेवल आपके स्टेबल हो जाएंगे।
एक बार वो स्टेबल हो गए तो आपके creatinine डाउन आने भी शुरू करते हैं। kidney फेलियर के पेशेंट की kidney लें और उसे हम कट करके देखें तो उसमें कुछ पार्ट ऐसा होता है जो स्क्लेरोस्ड होता है। स्क्लेरोस मतलब हार्ड हो गया, डेड हो गया, आपकी भाषा में हम कह सकते हैं कि डेड हो गया। कुछ पार्ट ऐसा होता है जो इन्फ्लेम्ड होता है। अब वो एक्यूट इन्फ्लेमेशन भी होती है, क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन भी होती है। तो ये जो इन्फ्लेम्ड पार्ट है ये रिकवर हो जाता है, जो डेड पार्ट है वो रिकवर नहीं होता। इसी वजह से अगर creatinine लेवल आपका एट है, ट्रीटमेंट शुरू करके वो फोर तक तो आ जाएगा आराम से, बट वो नॉर्मलाइज नहीं होता क्योंकि kidney के अंदर डेड पार्ट भी है। और कोई भी डॉक्टर, कोई भी मेडिसिन, कोई भी पैथी किसी भी डेड चीज़ को ज़िंदा नहीं कर सकती आज की डेट में। फ्यूचर में मैं कुछ नहीं कह सकता, बट आज की डेट में हम ज़िंदा नहीं कर सकते किसी मरे को। इसी वजह से हम क्या देखते हैं कि creatinine की लेवल डाउन होना आसान है, बट अगर हम ये सोचें कि हमारी kidney पूरी रिवाइव कर जाएगी, ये गलत है। तो आपको अपनी kidney पे काम करना है, kidney को ख़राब करने वाली चीज़ों पे काम करना है, और कोई भी चीज़ हम जब ट्राई करना चाहते हैं तो उसके ऊपर पूरी आर एन डी की वो कैसे काम करती है, कैसे काम नहीं करती, क्योंकि इन चीज़ों के ऊपर बहुत सारे ऑलरेडी स्टडीज़ हो चुकी हैं। और जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ उन स्टडीज़ को देखते हुए, अपने जो एक्सपीरियंस है उसको डालते हुए बता रहा हूँ कि हमें ये जो हम एक्सपेरिमेंट करते हैं आँख बंद करके, वो मत कीजिए। उसको आप अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा उसके फ़ायदे और उसके नुकसान भी। अब इसी के साथ आप सभी से मैं चलने की आगे चाहूँगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।